नमस्कार दोस्तों, मैं समझ सकता हूं अभी आप बड़े चिंता में हैं और चिंता का भाई मूल कारण है कि किस तरीके से sameer wankhede जी को अटैक किया जा रहा है, कैसे उनकी पत्नी को अटैक किया जा रहा है, कैसे उनके परिवार को अटैक किया जा रहा है और ये सारी चीजें कौन कर रहा है? प्रभावशाली ताकतवर लोग। और ये सारी चीजें हुई कब से? जब aryan khan को गिरफ्तार कर लिया। तो अभी हम इस वीडियो में बात करेंगे, पूरा अच्छे से इसको समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या पूरा माजरा है, sameer wankhede को लेके जो खुलासे हुए कि किस तरीके से ये रिश्वत ले रहे हैं, एक्सटॉर्शन रैकेट चला रहे हैं, तो इसमें कितनी सच्चाई है। और इसमें अभी लेटेस्ट जो डेवलपमेंट आया है वो मैं आपको पहले बता दूं कि nawab malik निकल के आए और इन्होंने कुछ और भी चीजें करी है कि इन्होंने इनका बर्थ सर्टिफिकेट किया और बता रहे हैं कि ये मुस्लिम है, ये बाय बर्थ मुसलमान है और जो लोग इनको हिंदू समझ रहे हैं तो आप समझ जाइए ना। तो इसके ऊपर अब लोग शेयर करने लगे हैं कि अब उन भक्तों का क्या होगा जो बीजेपी को फॉलो करते हैं, कि क्या जब उन्हें पता लगेगा कि ये मुस्लिम है तो उसके बाद भी sameer wankhede को सपोर्ट करेंगे। तो इन सब चीज़ों को हम बात करेंगे। दूसरा, इन्होंने ये फोटो भी शेयर की है जिसके अंदर ये बता रहे हैं कि sameer wankhede पहले भी एक शादी कर चुके हैं, यानी कि क्रांति रेडकर जो है उनसे पहले इनकी शादी हो चुकी है और उनसे इनको बच्चे भी हैं। तो ये सारे आरोप लगाए गए। तो अब पहले मामला जान लेते हैं कि आखिर सारी चीजें कहां से शुरू हुई। तो आप जानते होंगे कि शाहरुख खान के बेटे को जब क्रूज शिप पे गिरफ्तार किया गया 2 अक्टूबर को, तो ये सारा मामला हुआ। उसके बाद कोर्ट में मामला जाता है, वहां पे उनको बेल नहीं मिलती, दूसरे कोर्ट और ये सारी चीजें। आज हाई कोर्ट में मामला है, हाई कोर्ट से भी अभी तक इनको बेल नहीं मिली है। कल इसके ऊपर सुनवाई होनी है, कल इस बेल को सुनवाई होगी और हो सकता है मामला थोड़ा और आगे चला जाए। ये सारी चीजें क्लियर समझ में आ रही थी जो मैंने आपको कहा था। तो ऐसे में इनके ऊपर इस बीच बहुत ज्यादा अटैक हुए। आपने देखा कि बॉलीवुड ने किस तरीके से अटैक करना शुरू किया, मीडिया ने इवन sameer wankhede ncb को अटैक करना शुरू किया। आप यहां पे देख सकते हैं रजत शर्मा अदालत चलाते हैं, मेरे को समझ में नहीं आया अदालत चलाते चलाते आपकी अदालत करते करते कहीं ये खुद को रियल का जज समझने लग गए और ये यहाँ पे क्या भाषा का उपयोग कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं। तो इन्हें ये लग रहा है कि जो कोर्ट फैसला ले रहा है, जो कोर्ट निर्णय ले रहा है वो गलत है, वो भैया इनजस्टिस है। आप देख लीजिए। तो ये भाई साहब यहाँ पे कुछ ऐसा कहते नजर आ रहे हैं। इन्होंने तो पूरी की पूरी दुकान ही खोल ली है शाहरुख खान के लिए, राइट। अब ऐसे में बड़े-बड़े जो प्रभावशाली मंत्री हैं वो भी निकल के आए। अब आप देख सकते हैं nawab malik, ये आप मान के चलो nawab malik का इतना प्रभाव है कि उद्धव ठाकरे जो आज महाराष्ट्र में चीफ मिनिस्टर बन के बैठा है उससे ज्यादा प्रभाव रखता है ये nawab malik, ठीक है। तो ये व्यक्ति इतना प्रभावशाली जो है ये अब आके अटैक कर रहा है किसके ऊपर? sameer wankhede के ऊपर। क्लियरली इन्होंने अटैक करना शुरू कर दिया एकदम आ, कि भाई ये व्यक्ति सारे कर रहे हैं। तो एक इन्होंने धमकियां दी, अभी आपको ध्यान होगा कुछ दिन पहले ये धमकी देते हैं, ज्यादा दिन नहीं हुए, और उसमें ये कहते हैं तेरा बाप कौन है, ये सारी चीजें, और कहते हैं तेरी 6 महीने में तो नौकरी जाएगी और तू 1 साल के अंदर जेल में होगा। इस तरीके की धमकियां दी गई। आपको यह भी ध्यान होगा sameer wankhede का पीछा कर रहे थे बहुत से लोग, तो बहुत गंभीर चीजें।
तब ये पहली बार चीज निकल के आती है कि जब sameer wankhede अपने आप बताते हैं कि जब मैं कब्रिस्तान गया था जहां पे मेरी मां दफन है, तो वहां पे लोग मेरा पीछा कर रहे थे, तब लोगों को पता लगा अच्छा ठीक है तो इन ये मुस्लिम है ना। तो खेल सारा यहां से शुरू हुआ, राइट, कि अब ये निकल के आके ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मुसलमान है। तो थोड़ा सा बता दूं कि sameer wankhede जी पहले ही रिवील कर चुके हैं, लेकिन तब भी ये कह रहे हैं कि इन्होंने फोर्जरी की और ये सारे चीजें दस्तावेज में की हैं। तो इसमें अब sameer wankhede जी क्या जवाब देते हैं इसका पूरा का पूरा वेट करना रहता है, क्योंकि सीधी सी बात है कि उनका जो इसके ऊपर मत आएगा और एनसीबी इसके ऊपर क्या कहती है उसका इंतजार है। लेकिन ऐसे में बहुत से लोग ये आवाज भी उठाने लग गए जो aryan khan के लिए स्टैंड ले रहे हैं कि sameer wankhede को सस्पेंड किया जाए, भाई ये व्यक्ति नौकरी में नहीं रहना चाहिए जिसके ऊपर इतने आरोप लग गए। तो कुछ नया नहीं है, आपने देखा होगा। देखिए लोग बॉलीवुड की जब पिक्चरें देखते हैं ना, जब देखते हैं सिंघम, अजय देवगन है, इन सब अक्षय कुमार, इनको जब पुलिस वाले किरदार में देखते हैं और देखते हैं कि गुंडे जो होते हैं, जो विलन होते हैं, वो कैसे उनको फंसा देते हैं, तब लोग बात करते हैं। ये सब भाई पिक्चर में होता है, रियल लाइफ में हो तो मजा है। और जब ये चीज रियल लाइफ में हो रही होती है, जब इस तरीके से गुंडे उनको दबा रहे होते हैं और जब हीरो लड़ने की कोशिश करता है, तब लोग कहते हैं नहीं यार हीरो गलत है। अब आप देख लीजिए आप कहां स्टैंड ले रहे हैं, किस तरीके से उनके ऊपर अटैक किया जा रहा है। अभी रिसेंटली prabhakar sail करके जो व्यक्ति निकल के आया, जो कौन है, जो गोसावी जो हैं, जो विटनेस थे, जो वहां पे उनके साथ भी थे एनसीबी के साथ, आपने देखे होंगे बहुत जगह विजुअल्स फोटोज में देखा गया है, तो उस व्यक्ति के बॉडीगार्ड रहे हैं, है ना, बॉडीगार्ड थे उनके। तो ये आके अब कह रहे हैं, ये कितनी देर में हुआ, बहत्तर घंटे, वो धमकी देते हैं वहां पे कि sameer wankhede अब जेल में होगा, और इतनी देर में ही नया एक इनका पैंतरा आ जाता है जिसके अंदर ये कहा जाता है कि ये sameer wankhede 8 करोड़ रिश्वत ले रहे थे, है ना। ये इन्होंने फोन पे सुना, ये प्रभाकर कह रहे हैं कि मैंने फोन पे सुना कि 8 करोड़ तो 18 करोड़ है, जिसमें से 8 करोड़ तो sameer wankhede की ही है, तो वो 10 करोड़ का है, इसके ऊपर वो क्लैरिटी नहीं दी है, ठीक है। तो ये सारे आरोप जब इन्होंने लगाए, जहां पे क्लियरली इस पूरे एफिडेविट में जो पूरा तर्क है, जो पूरी बात है, वो ये है कि ये रिश्वत ले रहे हैं aryan khan को लेके। लेकिन अब एक नया खेल समझ में आता है, अगर शाहरुख खान रिश्वत दे रहा है 18 करोड़, वैसे तो क्लियरली देखा जाए इनके लिए 100 करोड़ भी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब ये 18 करोड़ अपने बच्चे के लिए दे रहा है जिसमें से 8 करोड़ sameer wankhede के हैं, तो प्रश्न खड़ा होता है तब भी क्यों इनका बेटा जेल में है, राइट। यानी कि शाहरुख खान अगर रिश्वत दे रहा था तो sameer wankhede ने रिश्वत नहीं ली, तभी उनका बेटा जेल से नहीं निकल पा रहा और एनसीबी इन लोगों को गिरफ्तार कर रही है। देखिए गंभीर प्रश्न है, आप समझ सकते हैं यहां पे कि ये पूरा का पूरा षड्यंत्र किस तरह से काम चल रहा है, एक ईमानदार अफसर को कैसे प्रताड़ित किया जा रहा है, जो व्यक्ति आपको पता है आज, आज अनन्या पांडे को समन किया है, अब देख लीजिए कि अनन्या पांडे एक इसकी व्हाट्सएप चैट हिस्ट्री सारी जो निकल रही है और इसमें एनसीबी कह रहा है कि और नाम भी आ रहे हैं। तो अभी ये सिर्फ मामला aryan khan तक नहीं रहा है, अब ये मामला जा रहा है जो ऊपर तक जा रहा है और एनसीबी की जो ये पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन चल रही है जिसमें बड़े-बड़े पैडलर्स और बड़े-बड़े नाम निकल के आ सकते हैं। और हो सकता है कल को, जैसे कि मैंने आपको कहा था, हो सकता है शाहरुख खान खुद आ जाए जो चुप बैठा है, और ये सारे पैसे जो इन्वेस्ट किए जा रहे हैं, जिस तरीके से एक ईमानदार पुलिस अफसर को टारगेट किया जा रहा है इन लोगों के द्वारा, तो आप यहां पे समझ सकते हैं कल को उसका नाम भी आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। क्लियर? तो आप समझ जाइए क्यों ये सारा टारगेट करने का पूरा का पूरी पावर लगाई जा रही है। पूरी ये पॉलिटिक्स, मीडिया, बिजनेसमैन सब उतर आए हैं किसके खिलाफ? एक व्यक्ति के खिलाफ जो कि है sameer wankhede. ठीक है, तो इस तरीके से अटैक पे अटैक किए जा रहे हैं। अब ये दोस्तों आपके हाथ में है कि आप क्या देखना चाहते हैं। आप सोच लीजिए कि जो ड्रग्स ले रहे हैं, जो ड्रग्स की फैक्ट्रियां चला रहे हैं, जिनका ये पूरा खात्मा किया इन्होंने एक वर्ष में, हम्म, दाऊद इब्राहिम के जो गुर्गे हैं जिनका सफाया कर रहे हैं, तो ये देखिए ये, ये जो लॉबी है जिसको तो हम कहते हैं ये कराची वुड, उर्दू वुड, तो ये तो उनके लिए काम कर ही रहे हैं। नहीं तो ये कुछ नया नहीं होगा कि अगर ये प्रभाकर जैसे लोग इतने समय के बाद आए, आप सोचिए वो तब विटनेस बना था, इतने दिनों बाद निकल के आ रहा है जब ये nawab malik धमकी देते हैं, और उसके बाद एक विटनेस प्रभावित होकर ये बात बोलता है कि भाई मुझे तो ब्लैंक पेपर पे साइन करवाए गए। तो आप समझ जाइए खेल क्या खेला जा रहा है। अब यहां पे आप समझ जाइए कि इन्वेस्टिगेशन जो एनसीबी का केस है, एक तो उसको वीक करने का प्रयास है। कैसे? आपका विटनेस ही, जो मेन विटनेस थे वही अगर उनके ऊपर ही आरोप लग जाए तो ऑब्वियस सी बात है फिर केस प्रभावित होगा। तो कोर्ट के अंदर ये वाली भी एक इनकी साजिश चल रही है, आगे जाके क्या रहता है, ठीक है ना, बहुत क्लियर है। लेकिन एनसीबी ने क्लियर कहा, sameer wankhede जी ने इसके ऊपर क्लियर कहा है कि उनका ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं बेबुनियाद है, और अगर ऐसा कुछ है तो आपको कोर्ट में आना चाहिए था, क्योंकि ये के, को, केस जो चल रहा है ये अभी कोर्ट में है। और ऐसे में आप सोशल मीडिया पे मीडिया को कह के क्या बताना चाह रहे हो? आप कोर्ट में आइए, जज साहब को बताइए। और यही चीज है, देखिए अगर कोई व्यक्ति दोषी है तो आप उसके खिलाफ कोर्ट में जाओ, राइट। तो nawab malik सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे क्लेम पे क्लेम कर रहे हैं, लेकिन ये कोर्ट में नहीं जाते हैं। कोर्ट में जाके इनके खिलाफ एक्शन लेने की बात नहीं करते हैं, लेकिन यहां पे ये सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे व्हाट्सएप और ये सारे शेयर कर रहे हैं। अब आप खुद डिसाइड कर लीजिए दोस्तों कि आखिर क्या खेल चल रहा है। यहां पे कुछ लोग ये भी स्टैंड ले रहे हैं कि aryan khan की सिर्फ एक व्हाट्सएप चैट निकली जिसके ऊपर इतनी चीज हो रही है। ये वही ऑल्ट न्यूज वाले हैं, ये ऑल्ट न्यूज वाले ही थे जो अर-, अर्णब गोस्वामी की व्हाट्सएप चैट पे विषय बना रहे थे कि अर्णब गोस्वामी को जेल में रहना चाहिए क्योंकि इनकी व्हाट्सएप चैट है। तो आप एक बार थोड़ा डिसाइड कर लीजिए कि स्टैंड आप किस हिसाब से लेते हैं। जब अर्णब गोस्वामी की व्हाट्सएप चैट पे आप ये बात कर रहे थे तो यहां पे जो व्हाट्सएप चैट है उसमें आप बायस्ड कैसे हो सकते हैं, राइट। तो दोस्तों ये पूरा एक खेल है, ये एक पूरी लॉबी है जिस तरह से काम करती है और हमें समझना पड़ेगा।
अगर इस लॉबी के बहकावे में आ जाओगे तो जिस हीरो की आप कामना करते हो ना, रियल लाइफ में आपको देखने को मिल रहा है। अगर कोई व्यक्ति रियल लाइफ में हीरो बनना चाहेगा, इन करप्ट लोगों से हटके सही रास्ते पे चलना चाहेगा, तो उसके साथ ये किया जाएगा। अब ये आपके हाथ में है कि आप डिसाइड कर लो, नहीं तो फिर कल को कोई अगर ईमानदार व्यक्ति आएगा तो वो यही बोलेगा जनता की जब मुझे जरूरत होती है वो हमारे साथ कभी नहीं आज तक खड़ी हुई है। इतिहास उठा के देख लो, वो सिर्फ और सिर्फ तलवे चाटती है जो कि प्रभावशाली लोग होते हैं। आज के केस में भी आप देख सकते हो, नहीं बहुत से लोग शाहरुख खान क्योंकि उसके तलवे चाटने। तो आप देख लीजिए, अब आप डिसाइड कर लीजिए दोस्तों आपका स्टैंड क्या है। You stand with sameer wankhede और दिस शाहरुख खान और ये दो, ये दी सो सो कॉल्ड पॉलिटिशियंस। आप डिसाइड कर लीजिए एक बार बहुत अच्छे से कि आपका स्टैंड कहाँ है। मेरा स्टैंड है, मैं sameer wankhede के साथ खड़ा होता हूं और ये चीज तो मैटर ही नहीं करती वो हिंदू है या मुसलमान है। बहुत क्लियरली जब हम एपीजे अब्दुल कलाम के साथ खड़े हैं तो ये चीज नहीं देखते वो मुस्लिम है या हिंदू है। तो ये मूर्खता एक बार साइड रखनी पड़ेगी। और ऐसे लोग जो यहाँ पे भाई सेक्युलर, पहले तो यही लोग बात करते हैं सेक्युलरिज्म की, और यहाँ पे देखिए कितनी जल्दी ये गंदगी लाते हैं। मैं खड़ा हूं sameer wankhede के साथ जो एक ईमानदारी से बढ़िया काम कर रहे हैं। अब आपके हाथ में है आपका स्टैंड क्या रहता है, डिसाइड कर लीजिए। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। और जाने से पहले एक चीज और कहना चाहूंगा, जो नशा कर रहा है या नशे का साथ दे रहा है वो गलत है, बहुत क्लियरली बता दूं। वो आप उसको अगर जस्टिफाई कर रहे हो, कोई भी व्यक्ति बोल रहा है मैं इस पीड़ा में ड्रग्स ले रहा हूं, मेरे को भैया काम नहीं मिल रहा इसलिए मैं ड्रग्स ले रहा हूं और मैं इन सब चीजों को, तो आप उसी के पूरे के पूरे जिम्मेदार हो। रेप जो होते हैं, ये जो प्रोस्टिट्यूशन रैकेट जो चल रहा है, ये सारी जो चीजें इलीगल ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो सारी चीजें चल रही है, और इवन जो मृत्यु हो रही है, जो मर्डर हो रहे हैं, जिनको बाद में सुसाइड प्रूफ कर दिया जाता है, आप पूरे उसमें भागीदार हो, ठीक है ना। तो ये बात गलती से भी मत कह देना कि मैं सपोर्ट करता हूं। चलिए इस वीडियो में इतना ही है। जय हिंद।